हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Ranker study centre में। तो दोस्तों, आप सबका जो इलेवेंथ क्लास का त्रैमासिक परीक्षा नवंबर मंथ में, इस मंथ में जो आप सबका त्रैमासिक परीक्षा चल रहा है ना, तो ये हमारे पास History का इतिहास का ओरिजिनल प्रश्न पत्र है। इस प्रश्न पत्र में ये जितना ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया गया है ना, ये सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न का सोल्यूशन आप पहले आप सबको करा दिए हैं। ऑब्जेक्टिव प्रश्न के सोल्यूशन वाला वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो ऑब्जेक्टिव प्रश्न के सोल्यूशन वाला वीडियो आप इस चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। तीस गो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, तीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्न का सोल्यूशन और बेहतरीन तरीके से आप सबको करा दिए हैं। अभी आपको ये लघु उत्तरीय यानी शॉर्ट आंसर यानी शॉर्ट क्वेश्चंस और यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी लॉन्ग क्वेश्चंस का आंसर बेहतरीन तरीका से आप सबको समझाने वाले हैं। आपके अपने भाषा में आपको समझा देंगे, खुद आप अपने से और बहुत ही आसानी से आप लिख लीजिएगा। ये सभी प्रश्न का आंसर यहाँ पे हम लिख के रख लिए हैं, बहुत ही आसानी से आपको समझा दे रहे हैं, बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाएंगे। खुद आप अपने से ये सभी प्रश्न का आंसर और बहुत ही आसानी से आप लिख लीजिएगा। देखिए, लघु उत्तरीय प्रश्न में दस गो लघु उत्तरीय प्रश्न दिया गया है, जिसमें से आपको पांच गो और लघु उत्तरीय प्रश्न का आंसर आपको बनाना है। पांच गो को कोई भी पांच गो प्रश्न का आंसर बना दीजिएगा, कोई भी पांच गो प्रश्न का आंसर आप छोड़ दीजिएगा। चलिए, अब पांच गो प्रश्न का आंसर बेहतरीन तरीके से आप सबको बतलाते हैं। देखिए, पहला नंबर प्रश्न है कि सामंतवाद से आप क्या समझते हैं। दूसरा नंबर प्रश्न है कि वैसलेज प्रथा क्या थी। तीसरा नंबर प्रश्न है कि नाइट्रस कौन थे। और चौथा नंबर प्रश्न है कि फ्री क्या था। पांचवा नंबर प्रश्न है कि फ्रायर कौन थे। तो चलिए, एक नंबर जो प्रश्न है ना, सामंतवाद से आप क्या समझते हैं, तो आइए आपके भाषा में एकदम बहुत ही आसानी से हम लोग समझते हैं। यहाँ पे देखिए, सामंतवाद क्या क्या था, तो यहाँ पे देखिए एक नंबर प्रश्न है तो एक नंबर प्रश्न डालिएगा और डालने के बाद उत्तर यहाँ पे लिखिएगा कि सामंतवाद क्या था, यही प्रश्न था ना, तो यहाँ पे लिखिएगा अपने भाषा में ये शब्द लिखिएगा, सामंतवाद से हम यह समझते हैं कि राज्य की, यहाँ पे रंग चेंज करके क्या यही बेटर है, ठीक है। सामंतवाद से हम यह समझते हैं है कि यहाँ पे है कि यहाँ पे लगा लीजिएगा, सामंतवाद से हम यह समझते हैं कि राज्य की बड़े बड़े भूमि जमींदारों के हक में रहती है, इसे हम सामंतवाद कहते हैं। बहुत ही आसान भाषा में लिखा गया है, एक बार पढ़िएगा तो आपके दिमाग में छप जाएगा। और ये भी शब्द यहाँ पे लिख दीजिएगा, सामंतवाद एक व्यवस्था प्रणाली थी जिसके अंतर्गत आशास अशासकीय व्यक्तियों द्वारा राजनीतिक शक्ति का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। यानी इसका आंसर सामंतवाद क्या है, इसका यहाँ पे उत्तर बेहतरीन तरीका से आ, लिख दिए हैं। एक काम कीजिए, इसे आप कॉपी में रोक कर लिख लीजिए, नहीं तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, इस वीडियो को रोक कर आप कॉपी में लिख लीजिएगा तो बहुत ही बेटर रहेगा, नहीं तो इस पूरा ये जितना ये जितना प्रश्न है ना पीडीएफ के रूप में आप सबको बताने वाले हैं, कहाँ पे आप सबको दे देने वाले हैं। चलिए, एक नंबर प्रश्न हो गया, दूसरा का नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, और दूसरा नंबर जो प्रश्न है कि वैसलेज प्रथा क्या थी, तो आइए वैसलेज प्रथा क्या थी, यहाँ पे इसका भी आंसर बेहतरीन तरीका से लिखे हुए हैं। देखिए दो नंबर जो प्रश्न है, दो नंबर प्रश्न लिखिएगा, उत्तर लिखने के बाद वैसे लेज प्रथा एक सांस्कृतिक और आर्थिक प्रणाली थी जो मध्यकालीन यूरोप में विकसित हुई थी। बस इतना आंसर लिख दीजिएगा, यह दो नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा। तीसरा नंबर प्रश्न देखिए, <coughs> तीसरा नंबर प्रश्न है कि नाइट्रस कौन थे, तो आइए नाइट्रस कौन थे, इसका भी आंसर यहाँ पे बेहतरीन तरीका से लिख दिए हैं। देखिए नाइट्रस कौन थे, तो उत्तर बस इतना ही लिखिएगा कि नाइट्रस एक घुड़सवार सेना थे, यानी अश्व सेना भी लिख सकते हैं कि नाइट्रस एक अश्व सेना है या नाइट्रस एक घुड़सवार सेना है, इतना भी लिख दीजिएगा, ये बहुत ही बेहतरीन इसका आंसर हो जाएगा। यानी नाइट्रस नाइट्रस जो एक व्यक्ति थे ना, वो क्या थे, घोड़ा सवार, यानी घोड़ा को बहुत ज़्यादा, यानी घोड़ा पे चढ़कर कोई भी सेना करते, यानी कोई भी युद्ध करते थे, तो नाइट्रस एक घुड़सवार सेना है। चलिए ये बिल्कुल आपको बुझा गया तीन नंबर प्रश्न का आंसर। चलिए चौथा नंबर प्रश्न देखिए, चौथा नंबर प्रश्न है कि फ्रिप क्या क्या था। चलिए फ्रिप क्या था, तो आइए चौथा नंबर प्रश्न का आंसर यहाँ पे देखिए। देखिए चौथा नंबर प्रश्न लिखिएगा, उत्तर आप लिखिएगा, उत्तर में बेहतरीन तरीका से लिख दिए हैं कि लॉर्ड द्वारा नाइट को दी गई एक भूमि का एक भाग को फ्रिप फ्रिप कहते हैं, इसका आंसर हो गया बेहतरीन तरीका से। बस इतना ही लिख दीजिएगा, हो जाएगा। यानी देखिए भाई दस गो लघु उत्तरीय प्रश्न दिया गया था, ये दस गो में से पांच गुना लघु उत्तरीय प्रश्न का आंसर अब बताना है, तो आइए पांच गो लघु उत्तरीय प्रश्न का आंसर आप सबको एक दो तीन चार गो का बतला दिए ना, पांचवा नंबर प्रश्न का आंसर आप देखिए। अब फ्रायर कौन थे, तो आइए अब फ्रायर कौन थे, तो इसका भी आंसर यहाँ पे बेहतरीन तरीका से लिख दिए हैं। देखिए पांच नंबर प्रश्न लिखिएगा, और उत्तर लिखने के बाद कि ईसाई धर्म के ईसाई धर्म के भिक्षुओं, ये लिखा हुआ है, थोड़ा सा आपको धुंधला दिखाई दे रहा होगा, भिक्षुओं के कुछ समूह मठों में रहने का निर्णय लिया, वे घूम घूम कर उपदेश देते और उपदेश का मतलब कि ज्ञान देते और जो दान मिलता उससे अपनी जीविका चलाते, ऐसे समूह को फ्रायर कहते हैं। जैसे कि देखिए ईसाई धर्म में हर धर्म में कोई ना कोई धर्म, हर धर्म में मेरे भाई साधु संत है ना, तो ईसाई धर्म में भिक्षुओं के कुछ समूह मठ में रहने का निर्णय लिया, यानी जो ज्ञानवान देते, जैसे कि हम लोग के भी धर्म में साधु बाबा हैं, यानी बहुत सारे लोग हैं, घूम घूम कर भीख मांग कर कुछ ज्ञान देते हैं, बतलाते हैं, ऋषि मुनि हो गए, ये सब देते हैं नहीं, तो ज्ञान देकर जो भी उनसे वो दान मिलता था ना, उन्हीं को दान मिलने के बाद जो अपना जीवन वन वो चलाते थे ना, उन्हीं लोगों को फ्रायर कहते हैं, ठीक है। ये पाँच नंबर प्रश्न का आंसर ये हो जाएगा। बेहतरीन तरीके से लिख दिए हैं आप सबको, यह बिल्कुल समझ में आ जाएगा। ये काम कीजिए शुरू से आपको यहाँ से ये छोट पीडीएफ करते हैं, यहाँ पे दो गो प्रश्न का आप स्क्रीनशॉट आसानी से ले लीजिए। ये दो गो क्वेश्चंस का आंसर आप आसानी से ले लीजिए स्क्रीनशॉट, नहीं तो इस वीडियो के रोक के कॉपी में आप लिख लीजिएगा। चलिए एक दो हो गया, अब यहाँ से आ जाते हैं तीन चार पाँच, एक साथ आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक के बार ये सभी समझिए कि लघु उत्तरीय प्रश्न में दस गो प्रश्न दिया गया है, पाँच गो प्रश्न का आंसर बेहतरीन तरीका से आप सबको बतला दिए। इसे ऊपर करते हैं, हाँ स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। चलिए ले लिए ना। अब यहाँ से देखिए ये दसों अगर दीर्घ ये लघुत्तरीय जो प्रश्न है ना, अगर दसों लघुत्तरीय प्रश्न का आंसर अगर आपको चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिए, एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा। उस टेलीग्राम ग्रुप के लिंक पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप टेलीग्राम ग्रुप में चल जाइएगा। ज्वाइन करने के बाद वहाँ पे ये दसों प्रश्न का आंसर बेहतरीन तरीका से पीडीएफ के रूप में आप सबको दे देंगे। अभी आपको जितना काम है, पाँच गो प्रश्न का काम है तो पाँच गो प्रश्न का उत्तर आप सबको दे दिए। अब चलिए यहाँ से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखिए, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में से किन्हीं तीन गो प्रश्न का उत्तर आप सबको देना है और एक प्रश्न के लिए पांच अंक निर्धारित है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला नंबर प्रश्न देखिए, यानी ग्यारह नंबर प्रश्न है कि मैनरों की जागीर का विस्तार पूर्वक वर्णन करें। बारह नंबर प्रश्न है कि ग्यारहवीं सदी में नगरों के उदय के कारणों की व्याख्या करें। और तेरह नंबर प्रश्न है, यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का यह तीसरा नंबर प्रश्न होगा, यानी तेरह नंबर प्रश्न है कि कैथीड्रल नगर का विस्तार पूर्वक वर्णन करें। तो चलिए ये सभी प्रश्न का आंसर बेहतरीन तरीके से लिख कर रखे हुए हैं, आप सबको दिखला देते हैं। देखिए पहला नंबर प्रश्न है ना कि मैनरों की जागीर का विस्तार पूर्वक वर्णन करें। तो आइए मैनरों की जागीर का विस्तार पूर्वक वर्णन यहाँ पे बेहतरीन तरीका से किए हैं, आपको दिखला देते हैं। इससे आप एक काम कीजिए, स्क्रीनशॉट ही ले लीजिए, अब बेटर रहेगा। आंसर इसका ये है, मैनरों की जागीर का विस्तार पूर्वक ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए इसे आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। आइए यहाँ पे ये दूसरा का नंबर प्रश्न का आंसर है। चलिए ये तीसरा का नंबर प्रश्न का ये आंसर है, इससे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए होंगे ना। तो चलिए ये पूरा पेपर को और ये पूरा प्रश्न के पीडीएफ के रूप में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का एक लिंक हम आपको दे दे रहे हैं, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा ना तो टेलीग्राम ग्रुप में आप सब चल जाइएगा। वहाँ पे टेलीग्राम में पीडीएफ के रूप में पीडीएफ के रूप में ये पूरा पेपर को भी और ये पूरा ये जितना ये प्रश्न है ना, ये सभी प्रश्न को पीडीएफ के रूप में वहाँ पे आप सबको दे दे रहे हैं। और वहाँ से ये सभी प्रश्न को अब पीडीएफ के रूप में डाउनलोड कर कर आराम से पढ़ लीजिएगा। और एक कमेंट करके इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर हमें बताना है कि जितना दिन हम आप सबको पेपर दे रहे हैं, क्या ये पेपर सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ज़रूर आपको इस वीडियो को कमेंट में कमेंट करके हमें बताना है, हम सबका कमेंट देखेंगे। और ये भी पेपर सेम आया कि नहीं आया, ये सभी क्वेश्चन सेम आया है कि नहीं आया है, इस वीडियो के कमेंट में कमेंट करके ज़रूर हमें बताना है, हम सबका कमेंट देखेंगे। चलिए मिलते हैं फिर आप सबसे अगले वीडियो में।